सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम एक प्लांट के साथ हैं जिसको आप सफ़ेद चंदन भी कहते हैं। कितने सिंपल, कितने प्यारे इसके लीव्स आपको देख रहे होंगे आप लोग। बहुत प्यारा ये प्लांट है। इसके पत्तों में ऐसा कोई खुशबू नहीं होती है, जैसा कि आप अगर सोचें कि सफ़ेद चंदन है तो पत्तों में खुशबू होती होगी, कोई खुशबू नहीं होती है। कम से कम पंद्रह साल इसके जो हर्ट वुड इसके अंदर होती है, उसके अंदर पंद्रह साल बाद फ्रेगरेंस डेवलप होती है। और आपको पता होगा कि इसके जो मेटाबोलाइट होते हैं वो मुख्यतः एल्कलॉइड्स होते हैं, और एल्कलॉइड्स के अंदर जो पाए जाने वाला जो नाइट्रोजन कंपाउंड है उसकी अगर biosynthesis बढ़ानी है तो हमें इसके साथ दलहनी क्रॉप ज़रूर लगानी चाहिए। आप इसके साथ अरहर का भी प्लांट लगा सकते हैं या इरिथ्रीना इंडिका लगा सकते हैं। कुछ इस तरह के दलहन ज़रूर लगानी चाहिए ताकि यह नाइट्रोजन ज़्यादा से ज़्यादा soil से ले सके और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में सेकेंडरी मेटाबोलाइट यानी कि इसके अंदर जो पाए जाने वाला जो सेंटीन है, सेंटालिन है, सेंटालोल है, सेंटानल है और सेस्क्यूटरपिन जो पाए जाते हैं उनकी biosynthesis बढ़ जाती है। अगर उचित मात्रा में नाइट्रोजन की सप्लाई soil के अंदर अगर होती है तो वो ईजीली उसको एसिमुलेट कर लेता है। अब हम अगर उसकी गुणों की बात करें, आजकल नींद ना आने की समस्या और एंजाइटी की समस्या बहुत बढ़ गई है। इसके शुद्ध तेल की मसाज करनी चाहिए, बहुत अच्छी नींद आती है, मेडिटेशन में मन लगता है, बहुत अच्छा ये कार्य करता है और नींद आने की समस्या का साधारणतः आसानी से इलाज कर देता है। साथियों, लेकिन समस्या ये भी है कि वेस्ट ऑस्ट्रेलिया की एक स्पीसीज़ जो है फ्यूजेनस स्पाइकेटस और ईस्ट अफ्रीका की एक स्पीसीज़ है ओसिरिस टेनिफोलिया, इन दोनों की जो लकड़ी होती है, इन दोनों का जो तेल होता है वो शुद्ध श्वेत चंदन के तेल में मिलावट करता है और जो लकड़ी होती है वो चंदन की लकड़ी के साथ मिलावट के रूप में मार्केट में मिल रही है, जिससे आपको बचना चाहिए। कई बार क्या होता है कि देवदारू का जो तेल होता है उसकी मिलावट भी चंदन के तेल के साथ की जाती है, जिसका बाद में बड़ा हानिकारक प्रभाव होता है। साथियों, जो पतासा होता है अगर उसमें आप चंदन का तेल डालकर सेवन करेंगे तो आपका जो cystitis की जो समस्या है, जो सिस्ट हो जाता है ब्लेडर में, और pyelitis की समस्या है, आसानी से उसका निराकरण हो जाता है। लेकिन अगर आपको शुद्ध श्वेत चंदन का तेल मिले तो ही आप सेवन करें, अन्यथा फ़ायदे के जगह नुकसान भी हो जाता है।
इसमें एंटीसेप्टिक, Antipyretic प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कई बार गर्मियों में बार बार प्यास लगती है, चक्कर आते हैं, ऐसी अवस्था में क्या कर सकते हैं, आप खस ले लीजिए और दो से चार इसके थ्रेड्स केसर के लेकर और घी में मिलाकर और दो से चार ग्राम इसकी जो हर्टवुड होती है उसका चूर्ण मिलाकर सर पे लेप करना चाहिए। और अगर बार बार प्यास लगती है तो नारियल के तेल में एक से दो ग्राम इसका चूर्ण मिलाकर भी आप पी सकते हैं। अगर गर्मी के कारण वोमिटिंग हो रही है तो आंवले का रस मिलाकर उसका सेवन करना चाहिए। अगर हिक्कअप की समस्या है या स्केबीज़ या स्केबीज़ का होता है मतलब खुजली, शरीर में खुजली हो जाती है, तो इसके लिए आप इसका लेप लगा सकते हैं। इसके अंदर diuretic प्रॉपर्टीज़ होती है, विभिन्न प्रकार के जो किडनी की प्रॉब्लम्स होती हैं, यूरिनरी इन्फेक्शन होता है, उसमें बहुत अच्छा कार्य करता है। आप इसका चूर्ण बनाकर सेवन कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि एजिंग के बाद या मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स के कारण वेरिकोज की समस्या भी हो जाती है। ऐसी अवस्था में आप इसके तेल की मालिश करनी चाहिए। और अगर angina_pain है तो इसकी तेल की मालिश बहुत अच्छा कार्य करती है। इस प्रकार से यह दुर्लभ पौधा बहुत सारे औषधीय गुण रखता है, ना केवल सुगंध देने के लिए बल्कि बहुत सारे एरोमाथेरेपी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बस आवश्यकता है तो सही चंदन की पहचान और उसका सोर्स आपको ज़रूर पता होना चाहिए, नहीं तो इसमें मिलावट की पूरी संभावना होती है। इसका आप लोग cultivation कीजिए। cultivation करने के लिए मैंने आपको बताया, air_layering के माध्यम से propagation कर सकते हैं, सीड के माध्यम से propagation कर सकते हैं। लेकिन propagation करते समय जब आप इसको ट्रांसप्लांट करेंगे तो ट्रांसप्लांटेशन से पहले आप कोई भी दलहनी क्रॉप लगा लीजिए, ताकि रेगुलर इसको नाइट्रोजन की सप्लाई soil से होती रहे और इसकी बढ़वार भी अच्छी होती है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो Like, share, subscribe करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।